Hello friends, Sangeeta's home tips में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
तो फ्रेंड्स, आजकल टमाटर बहुत ही ज़्यादा महँगे हो रहे हैं और हाँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं टमाटर ही महँगे नहीं हो रहे हैं, सारी सब्जियाँ भी महँगी हो रही है। तो ये बिना प्याज, लहसुन, टमाटर के और ना इसमें कोई भी हमें सब्जी नहीं चाहिए, इस तरह की ये बनने वाली रेसिपी है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए कि आपको कोई भी सब्जी ना हो, कुछ समझ ना हो, सावन में प्याज लहसुन नहीं खाते हो, टमाटर महँगा है, इन सब के झंझट छोड़ के झंझट छोड़ के ये रेसिपी है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक टोप, आप बाउल वगैरह कुछ भी ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक कप बेसन। तो मैंने छोटी कटोरी से बेसन लिया है, यानी कि एक छोटी कटोरी बेसन लिया है। आप कोई भी मेज़रमेंट करें, एक फ़िक्स उससे कर ले कि उसका माप रहे आपको। तो अब बेसन में हम डालेंगे थोड़ी सी चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के डालेंगे जीर सॉरी धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाल देंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर और टेस्ट के अनुसार हम डाल देंगे इसमें नमक। और यहाँ मैंने हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था, वो डाल देते हैं। तो यहाँ में हम लोग लहसुन खाते हैं तो इसलिए मैंने थोड़ा लहसुन भी डाला था। इसमें ज़रूरी नहीं रहती है, अपना भी डालो तो चलेगा। और बारीक कटा हुआ बहुत सारा हरिया, हरा धना, धनिया डाल दिया है और अच्छे से अब इनको मिक्स कर लेंगे। पहले सूखे बेसन में ही अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम पानी डालेंगे। तो उसी कटोरी से मैं पानी डाल रही हूँ, तो यहाँ एक कटोरी पहले हम पानी डालेंगे और बाकी का पानी हम बाद में डालेंगे। पहले इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि लम्स ना हो, गुठलियाँ ना हो, तो अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो हमें इसमें कोई भी गुठली नहीं रखना है, अच्छे से मिक्स करके इसको स्मूथ सा पेस्ट तैयार करना है। तो देखिए अच्छे से स्मूथ हो गया है। अब इसमें और पानी ऐड करेंगे, तो हम इसमें डेढ़ कटोरी और पानी ऐड करेंगे। पहले एक डाला था और अब डेढ़ कटोरी डालेंगे, तो टोटल हमें ढाई कटोरी पानी डालना है। यानी कि एक कटोरी हमने बेसन लिया था तो ढाई कटोरी उसमें पानी बिल्कुल परफेक्ट रहेगा, उससे कम ज़्यादा मत कीजिए। तो पानी डाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारा पेस्ट यानी कि बैटर, घोल कुछ भी बोल सकते हैं, तैयार हो गया है। तो अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई या पैन कुछ भी ले सकते हैं और उसको गैस पे रखेंगे और उसके बाद ये जो हमने घोल तैयार किया था बेसन वाला, ये डाल देंगे। और यहाँ गैस की कर देते हैं फ्लेम ऑन। तो और इसको लगातार चलाते रहना है हमें। जब कढ़ाई में डाल दें इसको तो चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो इसके लम्स बन जाएंगे। ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगेगा। तो ये देखिए एक मिनट में ही ये गर्म होके ये देखिए इस तरह से गाढ़ा होने लगा है। और ये देखिए तो इसको अच्छे से मिक्स करना है। सॉरी, साइड में गिर गया क्योंकि मेरी कढ़ाई ये बहुत ही छोटी सी है इसलिए। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स करते हुए चलाना है। और यहाँ मतलब एक बार गर्म हो जाए थोड़ा सा तो उसके बाद फ्लेम की, ये गैस की फ्लेम को हमें एकदम धीमी कर देना है, क्योंकि हाई फ्लेम पे ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाएगा तो लम्स होने के चांस होते हैं। तो कम आंच पे ये बराबर परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए इस तरह से चला के एकदम स्मूथ कर लेना है इसे, लेकिन ध्यान रखिए इसको चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है। तो ये देखिए इस तरह से गाढ़ा हो जाए उसके बाद एक मिनट और पका लीजिए, बस ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। एक से डेढ़ मिनट आप पका लीजिए। उसके बाद ये देखिए मैंने एक थाली लिया है और थाली को उल्टा रख दीजिए, क्योंकि उल्टे थाली पे हमें इसको निकालने में बाद में बहुत ही आसानी होगी। तो इस पे बैटर को हम डाल देते हैं यहाँ थाली पे। तो थाली पे हमने कुछ भी घी तेल नहीं लगाया है, ऐसे ही इसको डालना है, क्योंकि घी तेल लगा देंगे तो ये फिर फैलेगा नहीं। तो आप कुछ भी मत लगाइए थाली को, ऐसे ही इस पर फैला दीजिए। तो ये देखिए हमने बैटर को अच्छे से फैला दिया है। अब इसे ठंडा होने देंगे, 10 से 15 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने एक कप लिया है दही, यहाँ ये फ्रेश दही है। तो एक कप दही लिया है, उसमें अब थोड़े से मसाले डालेंगे। तो मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और धनिया मैंने एक से डेढ़ चम्मच डाला है, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और यहाँ थोड़ा सा ही डालेंगे भुने जीरे का पाउडर और अच्छे से मसाले को दही में मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरह से सारे मसाले दही में मिक्स कर लेंगे। तो ये दही भी हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए अभी सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने गैस पे रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच डाले हैं तेल और तेल गरम हो गया है। उसके बाद हम डालेंगे जीरा और राई, आधा आधा चम्मच जीरा और राई डाल देंगे। एक तेज पत्ता डाला है जिससे कि खुशबू अच्छी आएगी और थोड़ा सा हींग डाल दिया है।
तो खड़े मसाले को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद ये मैंने एक हरी मिर्ची को थोड़ा सा बारीक बारीक काट के डाला है। और यहाँ वो जो मैंने पहले बेसन में डाला था वही वाला पेस्ट है, लहसुन और मिर्ची का, वो डाल देंगे एक चम्मच। और इसको अच्छे से ब्राउन करना है। ये देखिए आप देख रहे हैं ना, अच्छे से ब्राउन हो गया है। इस तरह से लहसुन और मिर्ची को अच्छे से ब्राउन करना है। उसके बाद हमने जो दही वाला पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे। मसाले वाला दही बना के रखा था वो डाल देंगे और वो डालने के बाद लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट जाएगी। छोड़ेंगे तो दही फट जाएगी, इसलिए लगातार चलाते रहना है कि उसमें उबाल आ जाए। तो उबाल आने के बाद ही छोड़ना है। तो ये देखिए अच्छे से दही में उबाल आ गया है, तो इसको थोड़ा सा पकने देते हैं। और तब तक ये देखिए हमारा बेसन भी ठंडा हो गया है। तो चलिए इसको काट लेते हैं। तो इसको आप अपने मनपसंद से शेप दे सकते हैं, स्क्वायर में, डायमंड में, ट्रायंगल में, कैसे भी आप अपनी मर्ज़ी से शेप दे सकते हैं। यहाँ मैं डायमंड शेप में कट कर रही हूँ। तो राजस्थान में इसे pitodkisabji बोलते हैं। बहुत ही ज़्यादा बनाई जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसमें ना प्याज, ना टमाटर, ना कोई सब्जियाँ, अगर घर में सब्जियाँ ना हो तो झटपट ये सब्ज़ी बनाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए मैंने डायमंड में काट लिया है और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है ये। ये देखिए कैसे स्पंजी है, सॉफ्ट है एकदम। ये देखिए, तो ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है। ये देखिए इस तरह से ही टूट रहा है एकदम और बिल्कुल भी हाथों पे नहीं चिपकता है ये। तो ये बेसन हमारा तैयार हो गया है, यानी कि डायमंड शेप मैंने तैयार कर लिया है। और यहाँ इधर हमारी ग्रेवी भी पक गई है अच्छे से। तो ये देखिए, तो यहाँ मैंने थोड़ा सा पानी रखा है ज़्यादा, क्योंकि ये बेसन है ना तो पानी सोखता है, इसलिए थोड़ा सा पानी यानी कि ग्रेवी को पतला रखा है। और अब जो हमने कट किए थे वो डाल देते हैं। और ये देखिए इसको एक एक करके इस तरह से डालना है और बाद में डालने के बाद हमें यहाँ इसको हिलाना नहीं है, यानी कि चलाना नहीं है। तो मैं थोड़ा सा इसको बिल्कुल हल्के हाथ से इस तरह से डुबा देती हूँ ग्रेवी में, बस बाकी चलाना नहीं है हमें इसे, नहीं तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं तो टूट जाएंगे। और अब धीमी आंच करके इसे तीन से चार मिनट पकने देते हैं। और ये देखिए तीन से चार मिनट पकने के बाद मैं डाल दे रही हूँ यहाँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो हरा धनिया थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसको अब बाद में धीरे-धीरे इस तरह से चला देंगे।
तो ये देखिए, सारा ऑयल भी ऊपर आ गया है। तो मसाला सब कुछ अच्छे से पक गया है, सब्ज़ी भी अच्छे से पक गई है। और ये देखिए कितनी लाजवाब सब्ज़ी। आप रेस्टोरेंट वाले पनीर, ये सब्ज़ियाँ जो है वो सारी भूल जाएँगे जब इस सब्ज़ी को खाएँगे तो। तो यहाँ मैंने ये देखिए सब्ज़ी हो गई है हमारी रेडी तो सर्व कर लिया है। तो मैंने यहाँ इसके साथ में बनाई थी ये खोबा रोटी, जो राजस्थान में बहुत ही फेमस है। तो खोबा रोटी के, खोबा रोटी के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और साथ में लहसुन की चटनी बना लो, मज़ा ही आ जाएगा। मिर्ची का अचार हो, वाह क्या बात है। इसके टेस्ट तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। तो आगे की जो रेसिपी है वो खोबा रोटी की आने वाली है। तो जल्दी से मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए ताकि मैं अगली रेसिपी डालूँ तब तक तब आपके पास सबसे पहले मेरा नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप देख सको। खोबा रोटी भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और सब्ज़ी भी, ये pitodkisabji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, खोबा रोटी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।